प्यारे दोस्तों, सादर अभिवादन, सादर अभिनंदन। मैं हूं NJP India के मंच से आपका दोस्त mahesh kumar vaid। आज बात करेंगे हरियाणा में अवैध कॉलोनियों को लेकर सरकार की नई घोषणा की। हरियाणा में अब नई अवैध कालोनियां नहीं पनप पाएगी। यह बात मैं नहीं कह रहा हूं, यह बात तो बिना परिणाम की चिंता किए सिस्टम के कील कांटे दुरुस्त करने में जुटे मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कही है। अगर मैं यह कहूं कि अफसरशाही ज़मीनी हकीकत समझे बिना उन्हें टेम्परेरी वाहवाही दिला रही है तो गलत नहीं होगा। अपनी बात को आगे बढ़ाने से पहले मैं यह स्पष्ट कर दूं कि प्रदेश में सुनियोजित विकास चाहने वाले हजारों लोगों की तरह मैं अवैध कॉलोनियों के पक्ष में कतई नहीं हूं। लेकिन पता नहीं क्यों मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मनोहर लाल इस मामले में आगे भी कठोर बने रह पाएंगे। ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अतीत को देखें तो पत्रकारिता में आने के बाद वह पहले पता नहीं कितनी बार कितने मुख्यमंत्रियों व मंत्रियों को यह कहते सुना है कि अवैध कॉलोनियां नहीं पनपने देंगे। मेरे इस संदेह के पीछे ठोस कारण भी है। सीएम की घोषणा के अनुरूप अवैध कॉलोनियों का खेल अगर फेल होगा तो आगे क्या होगा? क्या सरकार ने आम ग्रामीणों को गांव में ही सस्ते घर का कोई विकल्प दिया है? एक हकीकत यह भी है कि हरियाणा के कंट्रोल एरिया में अरबों रुपए कीमत के भूखंड केवल एग्रीमेंट के आधार पर बिके हुए हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि नियंत्रित क्षेत्रों के उन गांवों में रजिस्ट्रियां बंद है जिन गांवों की ज़मीन को सेवन ए के रूप में चिन्हित किया हुआ है। सीएलयू यानी चेंज ऑफ लैंड यूज और नियंत्रित क्षेत्र में रजिस्ट्रियों के जरिए सरकारी अधिकारियों के खजाने काले धन से लबालब भरे हुए हैं। यह सिलसिला वर्षों से जारी है। सिस्टम से जुड़े अधिकारियों की जेब भरने की बजाय जिन्होंने नियमों से चलने की कोशिश की उनको रगड़ा लगा है। जिन्होंने नियम तोड़े मगर जेब भरी उन्हें इनाम मिला है। मैं पहले आपको दो तीन दशक पहले शुरू हुआ एक रोचक प्रसंग सुनाता हूँ। गढ़ी बोलनी रोड पर रहने वाले एक व्यक्ति ने अपने ही गांव के पास कुछ दुकानें बनाई हुई थी। डीटीपी की टीम आए दिन उन दुकानों को तोड़ने की धमकी देती थी। उस व्यक्ति का बेटा नियमों की पालना पर बहुत जोर देता था, कुछ ज़्यादा ही सिद्धांतवादी था। डीटीपी वाले कहते थे कि तीस मीटर तक बने निर्माण अवैध है। आप पता नहीं गढ़ी बोलनी रोड पर यह नियम लागू था या नहीं, मगर बेटा चिंतित था। नियमों पर चलने वाले बेटे ने अपने पिता को गांव की ज़मीन में बनी दुकानें औने पौने दामों पर बेचने के लिए मजबूर कर दिया। समझदार बेटे ने गढ़ी बोलनी रोड छोड़कर बावल रोड पर सड़क से तीस मीटर दूर भूखंड खरीदा और अपने पिता को कहने लगा, तीस मीटर तक दुकानें बन ही नहीं पाएगी, सरकारी कानून है, इसलिए गली में तीस मीटर अंदर आकर खरीदा गया प्लाट आगे चलकर मेन सड़क का रहेगा। अब सिस्टम का मजाक देखिए। बेटा मनी मन खुश था, मेन सड़क पर शोरूम के सपने देखता था। इस बीच सरकारी आदेश आया, पिता व बेटे दोनों के लिए आर्थिक तबाही लेकर आया।
जानते हैं क्या था आदेश? आदेश था जिन्होंने मेन सड़क से 30 मीटर अंदर तक निर्माण किया हुआ है वह डीटीपी यानी जिला नगर योजना कार्यालय पहुंचकर फीस भरकर अपने प्लाट को रेगुलर करा सकते हैं। फ्रंट पर आने का सपना टूट गया। अंदर लिया भूखंड बेशकीमती की बजाय कौड़ियों का हो गया। गढ़ी बोलनी रोड पर बेची गई दुकानों की कीमत आज करोड़ों की हो चुकी है, मगर फ्रंट का भूखंड हाथ से निकल चुका था। यह एक सच्ची कहानी है। मुख्यमंत्री महोदय, अवैध कॉलोनियों के मसले पर सिस्टम की गंभीरता को थोड़ा सा समझ लें। एक बार किसी काम से चंडीगढ़ गया हुआ था। सुबह कैबिनेट मंत्री के साथ उन्हीं के घर में टहल रहा था। मैंने कैबिनेट मंत्री से कहा कि ये सीएलयू और कॉलोनी के लाइसेंस का चक्कर छोड़कर सीधे किसान को ही कह दिया जाए कि वह 40 फुट के रास्ते छोड़कर अपनी ज़मीन में कॉलोनी खुद ही विकसित कर ले। ऐसी ज़मीन में दो हज़ार रुपये प्रति वर्ग गज लेकर सशर्त रजिस्ट्री करवा दी जाए। संबंधित खरीदार से एक ठोस शपथ पत्र लिया जाए कि जिस दिन सरकार को ज़रूरत पड़ेगी उस दिन घर छोड़ना होगा। सरकार बदले में आपके भूखंड से आधी साइज़ का भूखंड उपलब्ध कराएगी। इससे पैसा सीधे किसान की जेब में जाएगा। आपने लाइसेंस के नाम पर बीच में इतने अफसरों की फौज किस लिए लगाई है? जो विकास शुल्क आएगा उससे तो सड़क से लेकर सीवरेज तक सब कुछ अच्छे से हो जाएगा। दो हज़ार रुपये नहीं तो ढाई हज़ार रुपये कर दीजिए। मंत्री ने कहा, अपनी सलाह अपने पास रखिए, अगर सब कुछ इतना आसान कर दिया तो चंडीगढ़ तक कौन आएगा। मुख्यमंत्री की घोषणा को भी देर सवेर इस तरह पलीता लग सकता है, क्योंकि अफसरों ने रहने का सस्ता विकल्प नहीं दिया है। अभी हजारों कॉलोनियां नियमित नहीं की जा रही है। नए सेक्टर आप बसाते नहीं हैं। एक व्यक्ति एक आवासीय भूखंड जैसा सिस्टम आप लागू नहीं करते हैं। परंपरागत 22 फुट के रास्तों पर आप सीएलयू नहीं देते हैं। सेक्टरों के लिए प्रस्तावित सड़कें बनती नहीं हैं और लाइसेंस के लिए आप एग्जिस्टिंग सड़क की शर्त लगाते हैं। गोल खाते यानी सामलात खेवट की ज़मीन का आप समाधान नहीं करते हैं। वर्षों से बिना आपत्ति काबिज लोगों को भी अपनी ज़मीन पर एकल स्वामित्व नहीं देते हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी, दर्द सुन लीजिए उस आदमी का जो नियमों की पालना के चक्कर में लुट-पिट कर बैठा है। आपका कदम अच्छा और साहसिक है, मगर सस्ते घर का एक विकल्प तो आपको देना ही होगा। दीनदयाल आवास योजना अब गरीबों की पहुंच से बहुत दूर हो चुकी है। इसकी हकीकत कभी अपने गुप्तचरों से जान लीजिए। मुख्यमंत्री महोदय, पिछले वर्ष जिस दिन यह सूचना आई थी कि हरियाणा सरकार आने वाले समय में प्रदेश की तेरह सौ से अधिक अवैध कॉलोनियों को नियमित करने जा रही है, तब मैं खुश भी था कि चलो गरीबों के आशियाने बच जाएंगे। मगर मैंने उसी समय यह आशंका भी जताई थी कि अवैध कॉलोनियों को नियमित करने की राह कांटों भरी है। यह भी कहा था कि जो फार्मूला अपनाया जा रहा है वह भाजपा जजपा सरकार की मेहनत पर पानी फेर सकता है।
आज भी स्थिति में अधिक बदलाव नहीं आया है। मौजूदा फार्मूले से लाखों पात्र जहां राहत से वंचित रह जाएंगे, वहीं प्रॉपर्टी बाजार के खिलाड़ी व भूमाफिया इसका नाजायज़ लाभ उठा लेंगे। सरकार की ओर से पिछले दिनों जारी की गई कॉलोनियों की सूची अधूरी है, जमीनी काम कम हुआ है। सरकार के सुझाव पर कुछ आरडब्ल्यूए व अनाम बिल्डरों डीलरों ने तो अपनी सुविधा के अनुसार आवेदन करवा दिए हैं, मगर अधिकांश जिलों में उस आबादी को भाग्य भरोसे छोड़ दिया जिन कॉलोनियों में न तो आरडब्ल्यूए थी और न ही प्रॉपर्टी डीलर बिल्डर की रुचि थी। व्यक्तिगत रुचि से लोग इसलिए आगे नहीं आए क्योंकि उन्हें डीटीपी के पीले पंजे का डर था। जहां पर प्रॉपर्टी डीलर अपना काम यानी खेत खरीद कर प्लाट बेचने का कर चुके थे, वहां उनकी रुचि ही नहीं थी। प्रॉपर्टी डीलरों ने वहां अधिक रुचि दिखाई है जहां उनके पास काफ़ी संख्या में भूखंड बचे हुए हैं। सीएम साहब, कंट्रोल एरिया में शामिल शायद ही कोई गांव ऐसा होगा जहां फिरनी से बाहर घर नहीं बने हुए हों। अंग्रेजों के ज़माने में बने लाल डोरा से बाहर गांव का स्वाभाविक विकास हुआ है। ग्रामीणों का लाल डोरा की कैद से बाहर निकलना मजबूरी है, क्योंकि वह न तो दीनदयाल आवास योजना में भूखंड खरीद सकते हैं और न गांव छोड़ सकते हैं। परदादा, दादा व पिता के बाद अब चौथी पीढ़ी चल रही है। जाहिर है उनके लिए पैतृक घर छोटे पड़ रहे हैं, मगर ऐसे लोगों के बारे में सूची मौन है। लोग गांवों की कॉलोनियों को नियमित करने की सरकारी पहल की जमकर सराहना कर रहे हैं, मगर उन्हें चिंता है सूची में शामिल रकबे का विस्तार नहीं दिया गया तो हजारों मकान अवैध रह जाएंगे। सीएम साहब, गांव के बाहर जहां तक भी मकान बने हैं उन सभी मकानों को प्रॉपर्टी आईडी मिलनी चाहिए। बने हुए सभी मकानों को ही नहीं बल्कि दो कनाल और इससे छोटे उन सभी भूखंडों को भी प्रॉपर्टी आईडी मिलनी चाहिए जो आबादी के निकट आवासीय उद्देश्य से खरीदे गए हैं। इनमें निर्माण की अनुमति से पहले विकास शुल्क ले लीजिए। ऐसे हजारों लाखों लोग हैं जिन्होंने AVAIDH COLONY में अपने बच्चों के भविष्य को ध्यान में रखकर भूखंड लिए हुए हैं। रजिस्ट्री पर प्रतिबंध होने के कारण वह अपना भूखंड बेचकर नहीं जा सकते। किसी को संपत्ति बेचने के हक से वंचित करना नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत के विपरीत है। अब मजबूरी में लोग फुल पेमेंट एग्रीमेंट के आधार पर खरीदारी कर रहे हैं। आपकी सख्ती के बाद ये खेल कम हुआ है, मगर जो एग्रीमेंट पर प्लाट खरीद चुके उनकी चिंता करनी चाहिए, क्योंकि अंत्योदय का लक्ष्य उनकी पीड़ा सुनकर ही पूरा होगा। महोदय, सीएलयू आसान हुई है, मगर कुछ खास लोगों के लिए। आम के लिए ये खेल किसी मजाक से कम नहीं है। रेवाड़ी ज़िले का उदाहरण लें, पूरे ज़िले में आज तक एक भी व्यक्ति को अपना घर बनाने के लिए सीएलयू नहीं मिली है। डीटीपी कार्यालय ऐसी सलाह और ऐसी सूचनाएं सार्वजनिक नहीं करते हैं। अगर ज़िले में कहीं पर शून्य सीएलयू हैं, आवासीय सीएलयू शून्य है तो सिस्टम पर सवाल खड़ा होता है। जिले में सीएलयू के लिए बेसिक शर्त 33 फीट चौड़े रास्ते की है, जबकि कई गांवों में रास्ते ही 22 फुट चौड़े हैं। ऐसे लोगों के लिए क्या रास्ता है? मुख्यमंत्री महोदय, कुछ मामलों में विशेष बात यह भी है कि अगर रास्ते की चौड़ाई नियमों के अनुसार सही हो और गलती से किसी ने आवेदन कर दिया हो तो उसके भूखंड में या तो स्कूल प्रस्तावित बता दिया जाएगा या पावर ग्रिड बताकर उसका आवेदन निरस्त कर दिया जाएगा, मगर सीएलयू नहीं दी जाएगी। यह अधिकारी की मर्जी पर है कि किसके खेत में पावर ग्रिड दिखाया जाएगा और किसके खेत में स्कूल की ड्राइंग बना दी जाएगी। इसका कोई नियम नहीं है, यह अधिकारी की मर्जी पर निर्भर है। अगर सभी सेक्टरों का आंतरिक मास्टर प्लान पहले से प्रकाशित हो और आपत्तियां आमंत्रित हो तो सीएलयू की चाहत रखने वाले सोच समझकर भूखंड खरीदेंगे। वैसे विचित्र और हास्यास्पद यह भी है कि जब रजिस्ट्री नहीं होगी तब कोई सीएलयू के लिए आवेदन कैसे करेगा। अगर वाकई सरकार सरल समाधान बनाना चाहती है तो रास्ते बहुत आसान किए जा सकते हैं। जहां रजिस्ट्री में बना हुआ मकान लिखा हो, वर्ग गज के आधार पर स्टाम्प शुल्क अदा किया गया हो, बिजली का कनेक्शन हो या स्पष्ट गूगल इमेज हो अथवा इनमें से कोई एक शर्त पूरी हो रही हो तो वहां बिना देरी प्रॉपर्टी आईडी देने का मैकेनिज्म बनाया जाए। खरीदने वाले से अधिक से अधिक यह शपथ पत्र लिया जा सकता है कि अगर भविष्य में सरकार की किसी भी महत्वपूर्ण परियोजना में उसका घर या दुकान अधिग्रहित की जाती है तो वह बदले में हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण या हरियाणा सरकार से किसी भी अन्य आवासीय योजना में, वाणिज्यिक योजना में उससे आधे साइज़ का बिना बना हुआ भूखंड लेने के लिए सहमति देता है। ऐसे व्यक्ति निर्माण लागत का दावा नहीं करेंगे। सरकार ने 19 जुलाई 2022 को आधार मानकर कॉलोनियों को नियमित करने का जो मैकेनिज्म तैयार किया है, अगर उसकी पालना की गई तो अधिकांश कॉलोनियां नियमित ही नहीं हो पाएंगी। सरकार को लोगों से सीधे फीस सहित आवेदन मांगने चाहिए थे। जो व्यक्ति अपना मकान बना होने या किसी ऐसी जगह भूखंड होने का दावा करे जहां 10-20 मकान या दुकान पहले से मौजूद हों और बने हुए मकान या दुकान की पहचान के लिए मानव की बजाय मशीन की मदद से तथ्य उपलब्ध कराए, उसकी मदद की जानी चाहिए। दो कनाल व इससे कम रकबे के उन सभी भूखंडों को भी प्रॉपर्टी आईडी दी जाए जिनकी किसी भी दिशा में 100 मीटर की दूरी तक दो या दो से अधिक मकान या दुकान बने हुए हों। अगर कोई किसान भूस्वामी अपने या पड़ोस के गांव में अपनी ही ज़मीन पर अपने ही परिवार के लिए मकान बना चुका हो तो उसकी राह से हर रोड़ा हटना चाहिए। लाल डोरा के बाहर बने मकानों व उनके बीच के खाली पड़े भूखंडों को प्रॉपर्टी आईडी दी जाए, जिससे इन्हें ज़रूरत के समय बेचना संभव हो सके। मुख्यमंत्री महोदय, रेवाड़ी ज़िले के गांव डालियावास, पदैयावास व आसपास के कई गांवों का मैं आपको उदाहरण दे रहा हूं।
यहाँ पास में बसी भक्ति नगर जैसी कई कॉलोनियाँ हैं। भक्ति नगर में पानी की लाइनें बिछी है, बिजली कनेक्शन घर घर हैं, कुकिंग गैस की पाइपलाइन से सप्लाई तक है, मगर रजिस्ट्री पर प्रतिबंध है। यह कैसी व्यवस्था है? इन कॉलोनियों में उत्तर प्रदेश व बिहार सहित कई राज्यों के सैकड़ों लोग रह रहे हैं। अगर कोई अपना भूखंड या बना हुआ मकान बेचकर यहाँ से जाना चाहे तो सरकार ने प्रतिबंध के नाम पर उनकी राह में कांटे बिछाए हुए हैं। ऐसे लोग एग्रीमेंट के आधार पर सस्ते में अपना भूखंड बेचकर जा रहे हैं। इन लोगों की पीड़ा सुननी चाहिए। इनमें से बहुत से लोगों ने 10 या 20 वर्ष पहले यह सोचकर भूखंड खरीदा होगा कि बेटी के हाथ पीले करने के लिए आधा भूखंड बेचकर काम चलाएंगे, लेकिन अब सरकार के प्रतिबंध के नियम ने इनके अरमानों पर पानी फेर दिया है। मुख्यमंत्री महोदय, अंत्योदय की भावना को समझना है तो एक बार इन लोगों की पीड़ा को निकट से और गहराई से समझना होगा। धन्यवाद।